ये हदीस से साबित है। वित्र की तादाद कितनी है? देखिए, वित्र की तादाद अहादीस में कई आई है। एक रकात भी वित्र है, तीन रकात भी वित्र है, पांच रकात भी साबित है, सात, नौ, ग्यारह, तेरह रकात तक साबित है वित्र की नमाज। हनफी मसलक के अंदर तीन रकात को बिल्कुल जो है उसी पे टिका दिया गया है कि तीन से कम भी नहीं पढ़ना है, तीन से ज़्यादा भी नहीं पढ़ना है, बस तीन ही रकात मानी जाती है। ये हनफी मसलक की मैं बात कर रहा हूँ। वहाँ तीन रकात ही वित्र जो है अमल में है और उसी का जिक्र किया जाता है। लेकिन ये सही बात नहीं है, बल्कि सही बात यह है कि वित्र की नमाज एक रकात, तीन रकात, पाँच, सात, नौ और इसी तरीके से ग्यारह, तेरह रकात तक अहादीस में सराहत से साबित है। ऐसा नहीं है कि कहीं इधर उधर से कोई साबित कर रहा है, बल्कि सराहत के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल से साबित है और सहाबा इकराम के अमल से भी साबित है। एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फ़मन शाअ अन युतिरा बिखमसिन फलयफ़अल, जो आदमी ये चाहता है कि पांच रकात वित्र पढ़े उसको चाहिए कि पांच रकात वित्र पढ़े। वमन शाअ अन युतिरा बिसलास फलयफ़अल, जो आदमी तीन रकात से वित्र करना चाहता है उसको चाहिए कि वो तीन रकात वित्र पढ़े। वमन शाअ अन युतिरा बिवाहिदा, और जो इंसान एक रकात वित्र पढ़ना चाहता है फलयफ़अल, उसे चाहिए कि वो एक रकात वित्र पढ़े, एक ही रकात वित्र पढ़े। तो एक रकात वित्र पढ़ना ये नाजायज़ नहीं है, एक रकात वित्र पढ़ना ये सुन्नत के ख़िलाफ़ नहीं है। जिस तरीके से बहुत सारे मुसलमानों के दुश्मनों की जो पार्टियां होती हैं वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ फेक न्यूज़ फैलाया करती है, उसी तरीके से मुसलमानों के अंदर भी कुछ लोग ऐसे हैं जो एक दूसरे के ख़िलाफ़ फेक न्यूज़ फैलाया करते हैं। उन्हीं में से एक चीज़ ये है कि Ek Rakat Witr का तसव्वुर ही नहीं है इस्लाम के अंदर। ऐसे ऐसे मदरसों से मैंने पर्चे देखे हैं निकले हुए, यानी कि पम्फलेट वगैरह, उसमें लिखा हुआ है कि Ek Rakat Witr पढ़ने वाला वो जो है सारे इमामों की खिलाफ वर्जी कर रहा है। यानी जब जितने इस दुनिया में अब तक इमाम पैदा हुए हैं, यानी इस्लाम के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद से लेकर के अब तक सबकी वो मुखालफत कर रहा है। तो ये बात अच्छी नहीं है, ये बात निहायत ही ख़राब बात है। तो Ek Rakat Witr नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही अहादीस से साबित है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है बुखारी के अंदर कि अल-वित्रु, यानी कि वित्र की जो नमाज होती है वो बिल्कुल आखिरी रात में एक रकात है। अल-वित्रु रका, कि वित्र जो है वो एक रकात है।
एक हदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सलातुल लैल मसना मसना, रात की नमाज दो रकात है, दो रकात है। जब तुम्हें ये शक हो कि अब सुबह होने वाली है, यानी कि अब तुम्हें लगे कि अब फजर का वक्त होने वाला है, तो ऐसी सूरत में Ek Rakat Witr पढ़ लो, Ek Rakat Witr पढ़ लो। जब Ek Rakat Witr पढ़ लोगे तो ऐसी सूरत में जो है तुम्हारी जो पूरा जितना तुमने पढ़ा ये सब वित्र बन जाएगी, अगर तुम चाहोगे तो। और अगर नहीं चाहते हो तो ऐसी सूरत में सिर्फ वही रकात जो आपने एक रकात पढ़ी है वित्र की नीयत से, या तीन रकात पढ़ी है वित्र की नीयत से, या पांच रकात पढ़ी है वित्र की नीयत से, आप जो भी नीयत बनाए हो वित्र की, उस नीयत के हिसाब से अपनी रकात को तअय्युन कर सकते हैं। तो Ek Rakat Witr जो है बिल्कुल सही हदीस से साबित है। और अगर कोई इंसान हमेशा Ek Rakat Witr पढ़ता है तो भी कोई गलती नहीं करता है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि Ek Rakat Witr ठीक है, है साबित है, लेकिन रोज़ पढ़ना सही नहीं है। क्यों भाई? अब जैसे मान लीजिए आपसे ये कहा जाए ये एक कमरा है, इस रूम के अंदर तुम्हें रहना है। अब मैं इस रूम में चाहे दाएं साइड में रहूं, बाएं साइड में रहूं, बीच में रहूं, चाहे इधर कोने में रहूं, चाहे उधर कोने में रहूं, तो जाहिर सी बात है मैं कोई गुनाह का काम नहीं कर रहा हूं, मैं एक कमरे के अंदर ही रह रहा हूं। मुझसे ये कहा गया कि इस रूम के अंदर रहो, इसके बाहर नहीं जाना। अगर मैं बाहर जाऊंगा तब नाफरमानी होगी अल्लाह तबारक व तआला की, या ये कि जो आदमी ने मुझे इस बात का मुकल्लफ करार दिया है कि इसके बाहर नहीं जाना। अगर अल्लाह ताला कहता है कि नहीं इस रूम के अंदर रहना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं इस रूम के अंदर रहना, बाहर नहीं जाना, तो बाहर जाना जो है नाफरमानी होगी। कमरे के अंदर रहना नाफरमानी नहीं होती है। तो Ek Rakat Witr भी ऐसी ही है। Ek Rakat Witr शरीयत से साबित है, हम रोज उस पर अमल करें, हमारी मर्जी। Ek Rakat Witr आदमी पढ़ सकता है। इसलिए इस सुन्नत को बिल्कुल जो है लोगों ने खत्म कर दिया। आप पढ़िए, तीन पढ़िए, पांच पढ़िए, एक रकात के आदी मत बनिए। ये भी मैंने, मैं नहीं कह रहा हूं कि आप एक रकात के ही आदी बन जाइए हमेशा के लिए। अगर आप बनते हैं तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन आप कभी-कभी और ज्यादा नेकी कमाइए, पांच रकात भी पढ़िए, सात रकात भी पढ़िए। लेकिन ये जो बिल्कुल फिक्स कर दिया गया है कि तीन रकात ही वित्र होती है, उससे ज्यादा उससे कम नहीं हो सकती है, ये कोई शरीयत नहीं है, ये लोगों ने अपने हिसाब से जो है फिक्स कर लिया है। तो आपके सामने हमने तादाद के बारे में बता दिया कि वित्र की जो है तादाद वो एक भी है, तीन भी है, पाँच भी है, सात, नौ, ग्यारह, ये सारी जो है वित्र की तादाद है। आप अपनी सहूलत के एतबार से जितनी चाहे उतनी रकात वित्र पढ़ सकते हैं।